Hello everyone, welcome to Student Help BHHF 101 के इस वीडियो में हम 12 marks का बहुत important question discuss करने वाले हैं इसमें हम लोग इस चीज को देखेगे कि environment क्या है इसके अलावा ऐसे क्या initiatives लिए गए है environmental conditions को सुझारने के लिए भारत वर्ष में इस चीजों को describe करें तो start करते हैं उसके पहले लेकिन अगर अब तक आपने हमारे चाहिए सब्सक्राइज नहीं किया है तो do subscribe to the channel और यहां पर आपको वो सारे content मिल जाएंगी जो कि आपको exam में पास करने के लिए और अच्छे number लाने के लिए जरूरी है तो do view the videos और आपको सारे के सारे जो भी आपको content की जरूरत है उसका जो भी notes है वो सारे के सारे हमारा blog पे मिल जाएगा and blog का link एस वीडियो का description में है तो do check the blog वहाँ पे आपको सारे के सारे notes Hindi और English दोनों versions में मिल जाएंगे तो start करते हैं कि environment है क्या तो सबसे पहली चीज जो की हमारे दिमाग में आती है कि जो भी हमारे इल्द गिर्द चीज़े है चाहे वो वनस्पती हो पेड़ कौदे हो या फोना हो जानवर है जो भी जीव जन्तु है या जो भी माकी इंसान है या जो भी living चीज़े है अगर हम लोग बायोटिक और अबायोटिक में देखें कि जो भी living चीज़े हैं जो भी जीवित चीज़े हैं और जो भी चीज़े ऐसी हैं जो की मृत है या जिन में जान नहीं वो सब की सब हमारे environment में और इन सबों से मिलके बनता है environment environment को हम लोग जैसा कि भारत में कहते हैं पंच महाभूत कि उसमें हवा हो, आग हो, पानी हो, वायू हो और आसमान हो तो ये सारी चीज़ा अगर है तो फिर हम लोग उसको कहते हैं environment और यही definition गान्दी जी ने अपने टाइम पर दिया था गान्दी जी ने हलाकि एक और observation दिया था कि environment या फिर nature के पास में इतना प्रकृति के पास में इतना संसाधन जरूर है कि वो हमारी means को, हमारी जरुरतों को पूरा कर सके लेकिन हमारी greed या हमारी लालच को पूरा नहीं कर सकती है क्योंकि लालच बढ़ते जाता है इसी तरह से economic development के नाम पर अंदाध धुंद जो की दोहन किया गया है प्रकृतिक संसाधनों का economic development के तोर पे जब मैं कह रहा हूँ तो factories की मैं बात कर रहा हूँ मैं उन industries की बात कर रहा हूँ इसकी छाई को तो जल प्रदूशन हो रहा है इस तरह से कई और चीज़े हैं जो की economic development के नाम पर काफी सारा pollution पूरी दुनिया में साल आया गया पिछले जो की सदी रही है पिछली सदी में जो की industrial revolution का समय रहा है उसमें जो भी batteries रही है वो सबकी सब fossil fuel based रहे है कहीं पे कोईला जलाया गया है तो कहीं पे तेल जलाया गया है इन दिस वेग वेरियस जो की sources हैं वाटर के चाहिए बड़ी बड़ी नदिया हो या समूदर खुद हो उसमें इतना pollution हो चुका है कि आज की देटन उसको counter करना एक बहुत बड़ा issue है और जहां तक air pollution की बात है तो इससे तो हम लोग रोज बोचार होते हैं अगर हम लोग November, December के टाइम की बात करें तो Delhi में आपको पता है इस तरह का कौरा चाह जाता है कि इसमें सांस नहीं लिया जा सकता है तो ये जो की examples हैं इससे हमें पता चलता है कि economic development के नाम पे कुछ भी करने से नहीं चलेगा हमें सोच समझ के आड़े बढ़ने की जरूरत है sustainable development की जरूरत है कि जिससे सबका विकास हो प्लस कोई long term हानी नहीं हो वहीं जो की development के benefits उसको पता है जो भी बड़ी बड़ी factory लगाते हैं जो owners हैं उनके पास में सारा पैसा जाता है जो workers हैं उनके पास में कुछ बहुत कम पैसा जाता है और बाकी जो लोग की city के आसपास रहते हैं वह उस pollution के तो शिकार हैं लेकिन उनको उनसे कोई फाइदा नहीं हो रहा है तो इस तरह से हमें यह देखने की जरूरत है कि भले इंडस्ट्रियल जो की इलाके हैं जो भी बड़ी-बड़ी countries जहां पर कि खूब इंडस्ट्रियल development हुआ वो cities तो अमीर हो सकते हैं लेकिन जो की environment है वो degrade हो गया और जो की normal लोग हैं उनकी living conditions बुरी होती चलिए global warming इसका एक बहुत बड़ा example है कि developed countries ने इतना carbon उत्सरजन किया कि आज की रियक्ट में फूरी दुनिया में इसको लेके problems चल रहे हैं लेकिन again developed countries इससे बड़े आराम से भाग गाई ही कि नहीं हमने तो ही किया ही नहीं है आप देख लो आपको जो करना है लेकिन इंडिया में इस चीज़ों को रोटने के लिए कि यहाँ पे कोई एक factory ना खड़ा कर दे कोई एक company ऐसे नहीं करने लगे कि जो इंवार्मेंट का यूज करना है और कैसे उसको बचा के रखना है इसमें पहला जो की important point है वो यह है कि protection होना से इंवार्मेंट का और जो भी wildlife है, forests है, उनका safeguarding हो जैसे कि आपको पता है काफी सारे one-nagyive अभारणिया है जैसे कि आपको मिल जाएंगे natural parks है इसके अलावा काफी सारे आपको wildlife countries मिलेंगी जैसे कि Jim Corbett National Park है तो इन जगों पर क्या है आपको जग़ जग़ पर दिखेगा कुछ जानवरों को safeguard करके रखा गया है वहाँ पे आप पेड़ नहीं काच सकते हैं आप फैक्री नहीं लगा सकते हैं तो इससे क्या है environment and wildlife दोनों की चीज़ों को हम लोग safe कर रहे है ताकि आने वाली कीडियों तक वो चीज़ें चले इसके अलावा जो की राज ये सरकार है या पर जो भी country की सरकार है इसके लिए एक act सेट किया गया उनके लिए कानून बनाया गया है कि वो लोग जादा से जादा environment को safeguard करने की कोशिश करेंगे वो लोग जंगलों को बचाने की कोशिश करेंगे हना कि ये होता नहीं है लेकिन ये act है इसके अलावा जो बाते हैं कि fundamental duties के तोर पर आज किया गया है कि हर Indian का ये एक right है कि ये एक duty है बेजिकली right नहीं ये duty है कि वो protect करें और improve करने की कोशिश करें भारत की environmental conditions को वो forests, lakes, rivers, wildlife इन सबों के प्रती compassion रखें और इन सबों को हो सकें तो बैतर बनाने की कोशिश करें जो भी जंगली जानवर है उनके प्रती compassion है लेकिन आपको पता है इंडिया में यसा होता नहीं जो भी लोग हैं हमको मौका मिल जाए कहीं पे भी अगर सरकार ने पेड़ लगवाएं जैसे कि मैंने social forestry के वीडियो में बताया है कि मध्यप्रदेश में कुछ करोडों पेड़ लगाए गए थे इसी तरह आपको दिखेगा तालाव हो या नदी हो लोगों को जो मंसों उसमें प्लास्टिक में को लोग चीज़ें बांद बांद के डालते जाते हैं इस तरह rivers and lakes का pollution होता है और wild life के प्रती तो खहर हम लोग कभी भी sympathy कराए नहीं है किसी के घर पे साप आजाए तो उसको निकालने की जगए उसको मारना लोग ज़्यादा प्रिफर करते हैं इसके अलावा आपको दिखेगा मुंबई में कई जगों पे शेर बाहर आ जाते हैं यह सब होने के बावजूद 1984 तीम दिसंबर को जो भोपाल गैस ट्राजडी हुआ जिसमें कोई 3500 लोगों की मौत हुई आधिकारिक तोर पे और पता नहीं कितने लोग मारे गए होगे जिनको सरकार ने कभी माना नहीं इससे आपको यह पता चलता है कि भले ही कानून बन चुके हूँ लेकिन इसका implementation ग्राउंड लेवल पे होता नहीं है अगर होने लगेगा तो चीज़ा सुधर जाएंगी तो यह था analysis इस पूरे topic का मैंने सारे points cover कर दी है जो कि आपको लिफने की जरूरत है अगर फिर भी आपको लगता है कोई pointer जो छूट गया है तो do comment so that's all for the video, thanks for listening and God bless you all